नमस्कार किसान भाइयों, D Garden में आप सभी किसान भाइयों का एक बार फिर से स्वागत है और आप बने हुए डीवी दामा के साथ। किसान भाइयों, एक गेहूं की नई वैरायटी का जन्म हुआ है और काफ़ी किसान भाइयों के कमेंट आ रहे हैं। हर दूसरा तीसरा कमेंट किसान भाइयों यही आता है कि आप हमें इस वैरायटी के बारे में बताइए कि हम या इसे कहाँ से खरीद सकते हैं। जब किसान भाइयों मैंने उन किसान भाइयों से रिप्लाई करके पूछा कि ये वैरायटी का नाम क्या है, आप मुझे वो बताइए, तो उन्होंने नाम लिख करके दिया है और उसकी काफ़ी डिटेल उन्होंने दी है। उन्होंने कहा है कि इस वैरायटी से हम चवालीस पैंतालीस क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से पैदावार ले सकते हैं। तो किसान भाइयों मैंने काफ़ी खोजबीन की और न, सर नेट पे भी काफ़ी सर्च किया इस बारे में, तो मुझे कोई भी वैरायटी किसान भाइयों इस तरह की नहीं मिल पाई है। और किसान भाइयों सबसे बड़ी बात ये होती है, देखिए मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ, जो हमारे यहाँ की वैरायटियाँ हैं और बहुत ही अच्छी वैरायटियाँ किसान भाइयों मानी जाती है, जो कई वर्षों से हम उनको उगा भी रहे हैं। आम किसान भाई उनसे 23-24 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से पैदावार ले पाते हैं, लेकिन वहीं इन वैरायटियों से कुछ किसान भाई जो काफ़ी अच्छी पैदावार ले लेते हैं, यानी कि कुछ खेत ऐसे हो जाते हैं किसान भाइयों जो बहुत ही अच्छे और ताकतवर लग जाते हैं गेहूं की फसल के, तो उनसे 27-28 क्विंटल तक की पैदावार प्रति एकड़ से ली जा सकती है। इससे अधिक तो किसान भाइयों असंभव सी बात लगती है। तो आपको क्या लगता है किसान भाइयों कि कोई वैरायटी ऐसी है कि जो दोगुनी पैदावार दे सकती है और अभी तक हमारे देश में वो उपलब्ध नहीं हो पाई है? ऐसा तो किसान भाइयों असंभव सी बात लगती है। अगर ऐसी कोई वैरायटी का चलिए मान लेते हैं निर्माण हो भी जाता है, तो वो किसान भाइयों जगह जगह में उसके चर्चे मिलते, टीवी, समाचार पत्र और किसान भाई व्हाट्सएप्स तो एक ऐसी चीज़ है हर किसान भाई अधिकतर चला रहे हैं, उसके माध्यम से किसान भाइयों ये बातें आग की तरह फैल जाती हैं और ये भी पता लगता है कि उस जगह पर ये हमें मिल जाती है और काफ़ी प्रचार इस चीज़ का होता है, लेकिन ऐसा कुछ हमें देखने सुनने को किसान भाइयों कहीं भी नहीं मिल रहा है। कुछ किसान भाइयों का ये कहना है और हर दूसरा तीसरा कमेंट इसी बारे में आ रहा है। तो किसान भाइयों मुझे नहीं पता वे किसान भाई कहाँ देख कर आए हैं, कहाँ सुन कर आए हैं, लेकिन किसान भाइयों यहाँ पर मेरा ये मानना है, मेरी ये राय है कि इस तरह की कोई वैरायटी है ही नहीं। अगर होती तो काफ़ी समय पहले हमें इसकी जानकारी मिल चुकी होती और किसान भाइयों हमारे देश में, हमारे राज्यों में हर जगह ये उपलब्ध होती। दो गुनी पैदावार किसान भाइयों कोई मामूली पैदावार नहीं होती है। 27-28 क्विंटल की हम पैदावार लेते हैं, वो भी काफ़ी जद्दोजहद के बाद, और सभी खेतों से किसान भाई ये नहीं ले सकते, कुछ ही खेतों से हमें पैदावार ये मिल पाती है जो कि बहुत ही अच्छे हो जाते हैं। तो किसान भाइयों आपकी इस बारे में क्या राय है, आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दे सकते हैं, आपकी राय का स्वागत है। तो आप भी किसान भाई अपनी राय ज़रूर दीजिए कि ये बात संभव है या नहीं है, आपका क्या कहना है, आपका क्या मानना है, ऐसी कोई वैरायटी है या नहीं है। और चलते चलते किसान भाई देखिए एक बात मैं आपसे और करना चाहता हूँ, कुछ ऑफर्स मेरे पास भी आ चुके हैं इस तरह के कि आप अपनी वीडियो में हमारी इस चीज़ के बारे में बताइए, हम आपको इसके अच्छे खासे पैसे देंगे।
आपके कहने से ये चीज़ें हमारी बिकनी शुरू हो जाएंगी, क्योंकि काफ़ी किसान भाई आपकी वीडियो देखते हैं, आपको लाइक करते हैं। लेकिन किसान भाइयों, मैंने जब उनसे पूछा कि ये मेरे जो किसानों को कुछ फ़ायदा होगा इससे नहीं होगा, तो उन्होंने एक ही जबान में कहा कि आपको आम खाना है या पेड़ गिनने हैं। तो किसान भाइयों, मैंने स्पष्ट मना कर दिया कि मैं ऐसी कोई जानकारी अपने किसान भाइयों के साथ शेयर नहीं कर सकता जिससे मेरे किसान भाइयों की फसल में कोई नुकसान हो जाए या उनका पैसा खर्च हो जाए और कोई फ़ायदा ना हो पाए। क्योंकि किसान भाई हम खून पसीना सींच करके खेती करते हैं, मैं भी एक किसान हूँ, तो ऐसी कोई जानकारी मैं अपने चैनल पर प्रसारित नहीं करूँगा। तो किसान भाइयों, ये जानकारी आज की थी और एक नई जानकारी के साथ किसान भाइयों अगली वीडियो फिर मिलते हैं। तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।